हिंद दोस्तों, focus study with abhi पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ठीक है, तो कल का लेक्चर जहां से छोड़े थे, सर्कल में और भी सवालों को बताना था, और भी टाइप के सवालों को बताना था, तो आज वहीं से शुरुआत करेंगे। ठीक है, तो आप लोग ना देखो, एक चीज़ हमेशा ध्यान दो। ठीक है, तो जो लोग कोर्स में इनरोल हैं वो लोग तो कंप्लीट लेक्चर देखते ही देखते हैं ऐप पे। अब अभी क्या है कि ये लेक्चर आपका यूट्यूब पे भी जा रहा है, तो भाई मेरे, आप जो भी लोग यूट्यूब पे देखते हैं लेक्चर को कंप्लीट देखो, ऐसा तो कोई कमी है नहीं, और अगर कुछ कमी है तो आप ज़रूर बताइए, स्वागत है आपका। हम तो सलाह लेने के लिए परेशान रहते हैं कि कोई सलाह दे कि तुम ऐसे बताओ, ऐसे बताओ, ऐसे समझाओ, ऐसे ऐसा ऐसा सवाल बताओ। आप सलाह दीजिए ना, कमेंट में लिखिए ना कि सर ऐसे हो सकता था, ऐसे ऐसे सवालों को लाइए। ठीक है, तो लेक्चर ना भाई कंप्लीट देखो, शुरू से लेके आखिरी तक देखो। कहाँ बिजी हो, रील्स में, शॉर्ट्स में, वेब सीरीज में, मूवी में, मैच में, फैंटेसी ऐप पे कहाँ बिजी हो, कहाँ जीवन को ख़राब किए जा रहे हो। थोड़ा सा ध्यान इधर दो ना, ज़्यादा नहीं, पाँच घंटे डेली दो ना, अपने ऊपर पाँच घंटा लगाओ ना। पाँच घंटा में आप जी एस पढ़ लो, मैथ पढ़ लो, रीजनिंग पढ़ लो, और कोई भी एग्जाम दो निकाल लो। अब लगभग हर एक एग्जाम का तो सिलेबस सेम है, चाहे वो एसएससी हो चाहे वो रेलवे हो। एसएससी में इंग्लिश है, रेलवे में नहीं है। और बाकी और बाकी के बाकी जो स्टेट के एग्ज़ाम होते हैं वो तो इन्हीं सब से आपका कवर हो जाएगा। तो बात को समझो और थोड़ा पढ़ाई पे ध्यान दो। और बहुत लोग कमेंट करता है भाई कि सो उनका मैसेज भी आता है कि सर एग्ज़ाम का क्या होगा। भाई नहीं मालूम है, लेकिन इतना मालूम है कि जैसे ही ये चुनाव का झमेला ख़त्म होगा, कुछ ना कुछ ज़रूर होगा, और तब आपके पास टाइम नहीं होगा। और आप अभी देखिएगा तो बहुत सारा एग्ज़ाम का जो है एग्ज़ाम डेट दे रहा है, जो पहले से फॉर्म भरा चुका है उसका डेट दे रहा है, तो इसका मतलब है कि कुछ ना कुछ तो होगा। अब हम विशेष गहराई में नहीं जाएंगे और उतना जानकारी भी नहीं है मेरे अंदर कि भाई क्या हो रहा है, उसको फ़ोन लगाओ, इसको फ़ोन लगाओ, जो अभी का सिचुएशन कहता है। ठीक है, तो आप लग जाइए। ठीक है, तो ये जो आपका बैच है मैथ प्लस रीजनिंग का, नए नए सवालों के साथ कंसेप्ट को हम लोग सीख रहे हैं, समझ रहे हैं, तो ये इतना सारा एग्ज़ाम आपका कवर हो जाएगा। इसके अलावा आप कोई भी एग्ज़ाम दीजिए ना जिसमें मैथ है, रीजनिंग है, पढ़ना तो वही है, सारे के सारे लेटेस्ट सवाल हैं, डिफरेंट डिफरेंट एग्ज़ाम्स में है, आ, आ, आए हैं, एसएससी में आया है, रेलवे में आया है, एनडीए में आया है, सीडीएस में आया है, यूपीएसआई में आया है, झारखंड में आया है, बिहार में आया है। हर एक टाइप के सवालों को हम देखते हैं और उन और जहाँ पे हमको लगता है कि हाँ ये सवाल ना बहुत अच्छा पूछा गया, मतलब इसमें कुछ कंसेप्ट हम उठा के आपके सामने रख देते हैं।
तो ये जो आपका कंप्लीट लेक्चर चल रहा है ना, बहुत ज़बरदस्त है, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि आप जिस भी स्टेट स्टेट से हैं आप सिर्फ उसी स्टेट को देखिए। अगर देखते हैं तो बहुत अच्छी बात है, इसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन अगर आपके स्टेट में एग्जाम अगर स्लो हो रहा है तो आप दूसरे पे भी तो ध्यान देंगे ना, रेलवे पे, एस एस सी पे। मैथ है, रीजनिंग है, करंट अफेयर है, जीके जीएस है, कंप्यूटर है, सब तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है। तो इसीलिए कंप्लीट पढ़ो, दिमाग में सवाल रखो कि हम कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं। दिमाग में सवाल रहेगा तो ज़मीन पे रहोगे, और ज़मीन पे रहोगे तो पढ़ाई करोगे, ठीक है। होगा बाबूजी का संपत्ति लाखों में, कोई काम का नहीं आएगा, कोई काम नहीं देगा। अपना बनाओ ना, कोशिश करने में क्या बुराई है। तो मेरी बातों का को ध्यान देना, ठीक है। और ये जो आपका बैच है, रेलवे के लिए अलग बैच है, JSSC के लिए अलग बैच है, हाई कोर्ट के लिए अलग बैच है, सा, सारा का सारा बैच ना आपको focus study with abhi app पे मिल जाता है। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। और ऐप आप चाहें तो प्ले स्टोर से सर्च करके डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी सवाल हो तो आप डायरेक्ट इस नंबर पे कॉल कर लीजिएगा, अभिषेक सर आपको समझा देंगे कि आपको क्या दिक्कत है और उसका क्या रास्ता है। और अगर हमसे आपको कोई बात करना हो तो सर से आप मेरा नंबर ले लीजिएगा। अगर मैथ से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो आपका कि सर हम पढ़ रहे हैं पढ़ रहे हैं सवाल नहीं बन रहा है इस टाइप का, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। तो तो कल जहाँ तक बताए थे वहीं से आज हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। और आज का जो पहला सवाल है वो है घूमने वाला सवाल, घूर्णन वाला सवाल। नंबर ऑफ रोटेशन आपसे पूछता है। तो कहता है कि the diameter of a wheel is eighty eight centimetre, find the number of rotations made by it to cover the distance of eighty eight seven one two metre. देखो सर्कल का या चक्का का जो डायमीटर दिया है वो सेंटीमीटर में दिया है, और ये कितना डिस्टेंस कवर करता है वो मीटर में दिया है। ये दो चीज़ ध्यान रखिएगा। तो या तो आप सेंटीमीटर को मीटर में चेंज कर लेना या मीटर को सेंटीमीटर में, ठीक है। अब देखो चक्का जब घूमता है, आपको हम क्या बताएं कि जब ये एक चक्कर लगाता है, जब ये ये मेरा चक्का है, तो जब ये एक चक्कर घूमेगा, जब ये एक चक्कर घूमेगा तो ये उतना ही दूर जाएगा जितना इसका परिधि होगा, उतना ही दूर जाएगा ना। तो एक चक्कर में ये कितना दूर जाएगा, एक चक्कर में ये कितना दूर जाएगा, जितना इसका परिधि होगा। और परिधि क्या होता है, two pi r, two into pi, बाईस बटा सात, into R. ये ना अट्ठासी मत रख देना यहाँ पे, ये व्यास है, ये केंद्र से होते हुए जो दोनों तरफ परिधि को टच करता है ना, इसी को तो व्यास कहते हैं। इसका पूरा लेंथ दिया है अट्ठासी, तो भाई रेडियस जो है ठीक एकदम सेंटर ठीक बीच में होता है, तो ये हो गया चौवालीस सेंटीमीटर, इसका क्या हो गया, रेडियस हो गया। मतलब ये two into twenty two by seven into forty four इतना सेंटीमीटर एक चक्कर में घूमेगा, ठीक है। अब इसको कितना दूर जाना है, तो इसको जो दूर जाना है वो जाना है सतासी सौ बहत्तर मीटर। तो ऐसा करते हैं कि इसी को सेंटीमीटर में चेंज कर लेते हैं, तो मीटर को सेंटीमीटर में बदलना हो तो सौ से गुना, ठीक है। मतलब इसको कितना दूर जाना है, तो आप कहेंगे सर इसको सतासी सौ बहत्तर सतासी सौ बारह गुना सौ सेंटीमीटर इतना दूर इसको जाना है, और ये एक चक्कर में इतना सेंटीमीटर कवर करता है। तो इतना दूर जाने के लिए कितना चक्कर लगाना होगा, कितना बार चक्का घूमेगा, तो तो एकदम सीधा सा बात है, फॉर्मूला के रूप में याद मत रखो, ठीक है। चक्करों की संख्या, नंबर ऑफ रोटेशन अगर निकालना है तो भाई जितना दूर जाना है और एक चक्कर में कितना दूर जाता है भाग लगा देंगे, मेरा उत्तर आ जाएगा। तो नंबर ऑफ रोटेशन कितना दूर जाएगा बट्टा एक चक्कर में हम कितना दूर जा रहे हैं, ये बाईस गुना चौवालीस, और ये सात है तो इसको सात को ऊपर लेके जाते हैं। ये क्या बता देगा भाई, कितना दूर जाना है। अब बेसिकली आपके सामने प्योर कैलकुलेशन बच गया, कैसे आप काटेंगे ध्यान से समझ लीजिए। तो ये कुछ और नहीं, ये कुछ और नहीं, ये बाईस दूना चौवालीस मतलब नीचे में चौवालीस गुना चौवालीस दिख रहा है, तो ये तो ग्यारह से जाएगा, सौ तो ग्यारह से नहीं जाएगा, सात भी ग्यारह से नहीं जाएगा। क्या ये सतासी सौ बारह ग्यारह से जाएगा? तो ग्यारह से कोई भी नंबर कटेगा कि नहीं कटेगा, कैसे हम लोग चेक करते हैं, तो अल्टरनेट डिजिट के सम का डिफरेंस देख लेते हैं। देखो सात और दो नौ, आठ और एक नौ, नौ में नौ गया जीरो, जीरो ग्यारह से डिविजिबल है, मतलब ये नंबर भी ग्यारह से कटेगा। तो देखो आप चाहे तो दो से भी काट सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन एग्जाम में काटिए थोड़ा बड़ा नंबर से कि ताकि मेरा कैलकुलेशन जल्दी हो। तो देखो ग्यारह से चार बार में इसको निपटारा हो गया, ग्यारह चौके चौवालीस, और ये ग्यारह से सतासी है, अट्ठासी रहता तो आठ बार में जाएगा, मतलब ग्यारह सत्ते सतहत्तर, सतासी में सतहत्तर दस, एक सौ एक, ग्यारह नवा निन्यानवे और ग्यारह दूना बाईस, ये तो गया।
अब क्या ये भी जाएगा ग्यारह से? तो सर सात दो नौ और ये नौ जाएगा ग्यारह से, ठीक है। तो फिर से ग्यारह चौके चौवालीस, बाईस दूना चौवालीस हुआ ना, और फिर से ग्यारह सत्ते सतहत्तर और ग्यारह दूना बाईस। नीचे में क्या आया चार गुना चार, ऊपर क्या बचा बहत्तर गुना सौ गुना सात। अब आप ध्यान से समझो कि इस चार से सौ को काट दे पच्चीस बार में, बोले सर काट दीजिए, और चार से अट्ठारह चौके बहत्तर काट दिए, बोले सर ये भी कट गया। अब ये क्या बचा आपका पच्चीस गुना सात गुना अठारह। अब आपके सामने बचा पच्चीस गुना सात गुना अठारह, ठीक है भाई मेरे। इसको जैसे गुना करना हो, हम कुछ गलत नहीं ना लिखे हैं भाई, ठीक है, हम कुछ गलत नहीं लिखे हैं। अब देखो पच्चीस गुना सात गुना अठारह आपके सामने बचा। ये अट्ठासी सेंटीमीटर है कि अट्ठासी मीटर है? अट्ठासी सेंटीमीटर है। कहाँ गया सवाल, किधर गया जी, किधर गया, किधर गया, कितना नंबर सवाल था, किधर है, किधर है, किधर है, किधर है, हाँ ये रहा। अट्ठासी सेंटीमीटर व्यास है और सतासी सौ बारह क्या है इसका, ठीक है। तो भाई अब इसको सीधा मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो आप इसको कैसे करेंगे मेरे हिसाब से, ठीक है। पच्चीस सत्ते कितना होता है, तो सर पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर होता है। अब इसको अठारह से नहीं, इसको हम बीस से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो इसको जब हम बीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो पचहत्तर दूना कितना होता है, साढ़े सत्रह। देखो साढ़े सत्रह दूना कितना, पैंतीस होता है। मतलब ये हो जाएगा आपका पैंतीस, ये तीन सौ पचास पे एक जीरो, पैंतीस सौ। अब ये पैंतीस सौ आए, हम दो बार ज़्यादा गुना किए हैं, तो पचहत्तर दूना कितना, साढ़े तीन सौ, पचहत्तर एक सौ पचहत्तर दूना साढ़े तीन सौ, गलत तो नहीं लिख दिया, हाँ ठीक है, साढ़े तीन सौ। इसमें से साढ़े तीन सौ हम क्या करेंगे, घटा देंगे। अब देखो पाँच सौ में तीन सौ गया तो दो सौ बचा बत्तीस सौ, और बत्तीस सौ में फिर पचास गया तो सर इकतीस सौ पचास। चक्कर लगाना पड़ेगा चक्का को, चक्का एक सौ एक सौ इकतीस सौ इकतीस सौ पचास चक्कर लगाएगा चक्का। तो देखो कैलकुलेशन आपको जैसे मर्जी हो आप वैसे करिए, आप इसको ऊपर नीचे लिख के भी कैलकुलेट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि आपको एकदम एक सेकंड में जो है एकदम आंसर दे देना है, नैनो सेकंड में, ये सब भुलैया में मत रहिए, ठीक है। आप खुद कर लेंगे, आपको पता है कि एग्जाम में कितना टाइम मिलेगा, कितना जल्दी हमको कैलकुलेट करना है, एक, कोई भी इक्वेशन को, तो ये आपके ऊपर है, ठीक है। तो इस सवाल का आंसर क्या हो गया, इकतीस सौ पचास चक्कर लगाना पड़ेगा। इस सवाल का बेसिक थीम क्या था कि भाई चक्का कितना घूमेगा, कितना बार घूमेगा, तो वो कैसे निकालते हैं, कितना दूर उसको जाना है और उससे भाग लगा देते हैं कि वो एक चक्कर में कितना दूर जाता है। बात वही हो गया, ठीक है, आम वाला हिसाब किताब कि भाई आ, हम जो है आ, पाँच रुपये पीस आम लिए और हम पाँच सौ आम लिए, ठीक है, तो तो खर्चा मेरा कितना हुआ, तो आप कहेंगे सर पाँच सौ भागा पाँच सौ रुपया खर्चा हुआ, सीधा सा बात है, ठीक है। तो वही वाला एक एक नियम वाला हिसाब किताब लगता है, इसके लिए फॉर्मूला नहीं लिखना है। फॉर्मूला लोग क्या लिखवाते हैं, नंबर ऑफ रोटेशन, ऐसे लिखवाएंगे, नंबर ऑफ रोटेशन, रोटेशन बराबर कितना डिस्टेंस जाना है बट्टा पेरीमीटर, किसका पेरीमीटर, सर्कल का पेरीमीटर, ठीक है। ये बात वही है, जैसे याद रखना है याद रखिए, समझना है समझ जाइए, मेरे हिसाब से समझा हुआ रहेगा तो अच्छा चीज़ होगा। इससे ना घड़ी का कांटा वाला भी सवाल आता है कि एक घड़ी का सुई इतना मिनट में इतना दूर गया तो वो कितना डिस्टेंस कवर किया, ये भी सवाल आता है। तो उस सवाल पे घड़ी का सुई वाला सवाल है, तो कहता है कि how much area will the six centimetre long minute hand of a wall clock cover, cover R छूट गया ना, cover in a period of five minute. पाँच मिनट तक छः सेंटीमीटर लंबी मिनट वाली सुई घूमती है तो कितना क्षेत्रफल कवर करेगी। बहुत ही सिंपल है, बस सवाल में घड़ी डाल दिया है। जैसे कि हम आपको समझा दें कि भाई ये मेरा घड़ी है, ठीक है, ये मेरा घड़ी है और ये इसकी मिनट वाली सुई है। तो पाँच मिनट में ये सुई जो है मान लेते हैं यहाँ से यहाँ आ गई, ये सुई यहाँ से घूम के यहाँ आ गई। तो कहता है कि कितना एरिया कवर की, ये जो क्षेत्रफल बोला है ना, ये जो हम कलर कर रहे हैं इसका एरिया कितना होगा, मतलब इसका एरिया कितना होगा, ये आपसे पूछा है कि अगर ये पाँच मिनट में यहाँ से यहाँ आ गई तो ये कितना एरिया कवर की, मतलब त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल आपसे पूछा है। तो त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल में आपको हम क्या बताए हैं कि त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल बराबर होता है थीटा बटा तीन सौ साठ गुना पाई आर स्क्वायर. तो आप कहेंगे सर इसमें तो डिग्री देवे नहीं किया है, तो हम थीटा जगह पे कहाँ रखेंगे। बात भी सही है, सवाल आना मतलब लाजमी है। तो हम आपको समझाएंगे, हम कहेंगे देखो बाबू, घड़ी जब पूरा साठ मिनट घूमेगा तो तीन सौ साठ डिग्री कवर कर लेगा, ठीक है। आप आप जो है जैसे मर्जी वैसे बनाइए। तो या तो आप तीन सौ साठ डिग्री के बराबर साठ मिनट ले लो, ठीक है, या आप तीन सौ साठ डिग्री बराबर साठ मिनट है तो एक डिग्री बराबर तो आ, एक मिनट बराबर छः डिग्री, तो एक मिनट में अगर छः डिग्री घूमती है तो पाँच मिनट में तीस डिग्री घूमेगी, तो थीटा की जगह पे आप तीस डिग्री रख दो तो तीस बटा तीन सौ साठ एक बटा बारह आया। या तीन सौ साठ के बदले में आप सिर्फ साठ मिनट ले लो तो पाँच बटा तो ये आ, प, आ, पाँच बटा साठ तब भी एक बटा बारह आएगा। मतलब सार ये है कि इस इस सर्कल के एक बटा बारहवां भाग का क्षेत्रफल आपसे पूछा है। बात को मेरा समझे तो सिंपल सा बात है, आपको अगर थीटा का वैल्यू रखना है तो आप याद रखिए कि कि एक मिनट एक मिनट मिनट बराबर छः डिग्री, आप ये भी याद रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो पाँच मिनट तक घूमा है तो तीस डिग्री घूमा, तो तीस डिग्री है तो थीटा की जगह पे तीस डिग्री रख देंगे। नहीं तो आपको ये भी समझ में आ गया कि अगर साठ मिनट तक चलता है घड़ी का सुई तो पूरा तीन सौ साठ डिग्री कवर कर लेगा, तो आप तीन सौ साठ की जगह पे साठ मिनट रख लीजिए, तब भी बात वही है, ठीक है। तो इसका एरिया बराबर क्या होगा, तो हम सीधा लिखते हैं पाँच बटा साठ, साठ मिनट में से पाँच मिनट घुमा है, इंटू पाई are square, तो पाई के जगह पे बाईस बटा सात इंटू रेडियस छः सेंटीमीटर है ना, आ, तो छः गुना छः यही ना हो गया भाई। हम कुछ उल्टा तो नहीं लिख दिए ना, नहीं ठीक है, छः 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 है और वहाँ पाँच है, ठीक है। अब यही ना आएगा भाई, ये कितना आ गया एक बटा बारह, तो छः दूना बारह और दो तिहाई छः, ये क्या आ गया आपका बाईस तिहाई छियासठ बटा सात सेंटीमीटर स्क्वायर लगा दो, ठीक है, क्योंकि centimetre into centimetre centimetre square, ठीक है। अब सात नवा तिरसठ, नौ दशमलव कितना बचा तीन, और दो अंक तक है तो तीन तीस, सात नवा तिरसठ चार, चार बचा ना, चार चालीस, और ये आपका हो गया सात चौ चालीस आया तो सात पचे पैंतीस, पाँच बार में पाँच तो ऑप्शन में है नहीं, ठीक है, पाँच तो है नहीं, पाँच तो है ही नहीं। छियासठ में हम सात नवा, अच्छा तिरसठ तक काटे तो तीन बचा ना तीस, और सात चौके अट्ठाईस, nine point four, nine point four एक ही में है तो nine point four three centimetre square, ठीक है। एकदम सिंपल सा सवाल है।
तो आप यह इसको ऐसे बना लो, सीधा तीन सौ साठ के जगह पे साठ मिनट रख लो, नहीं तो अगर आप डिग्री रखना चाहते हैं तब भी बात वही है। देखो तब भी बात वही है, आपको दो सारा सिचुएशन समझाने का हम कोशिश तो करेंगे ज़रूर कि ताकि आप किसी ना किसी सिचुएशन को समझ के सवाल में क्वेश्चन का सही जवाब दे के आओ, ठीक है। अब हमको ये मालूम है कि सर एक मिनट में छः डिग्री होता है, एक मिनट में छः डिग्री होता है, तो पाँच मिनट तक घूमा है तो तीस डिग्री, तो यहाँ पे कितना का एंगल बना, तीस डिग्री का एंगल बना, तो थीटा बटा तीन सौ साठ into pi r square, pi का वैल्यू बाईस बटा सात इंटू are square छः गुना छः, तब भी देखो ये भी बारह आया, आपका कैलकुलेशन सेम है, एक बटा बारह गुना बाईस बटा सात गुना छत्तीस कितना आ जाएगा, nine point four three centimetre square. दोनों कंडीशन बता दिए, ठीक है, इसको याद रखोगे सब हो जाएगा, ठीक है, कोई भी समस्या नहीं। तो इस सब सवाल ना एग्जाम में आते रहता है, इन सब सवालों को करना बहुत। इस सवाल को देखिए, बहुत ही सिंपल सवाल है, दिख गया, वेरिएबल से है सवाल तो थोड़ा सा करवाना जरूरी था। एन टी पी सी दो हज़ार बाईस में पूछा है ये सवाल, ठीक है, एकदम आसान है। कहता है कि if the outer and inner radii of a circular path are two A and B then its area is what. एक वृत्ताकार पथ की बाहरी और आंतरिक त्रिज्याएं जो है वो टू ए, तो बाहर का रेडियस टू ए है और अंदर का रेडियस बी है, तो इसका एरिया क्या है, किसका एरिया, सर्कुलर पाथ का एरिया पूछा है, रिंग का एरिया पूछा है, वलय का एरिया आपसे पूछा है। तो कैसे निकालते हैं, तो भाई सिंपल सा है कि pi into capital R square minus small r square, यही ना है एरिया ऑफ सर्कुलर पाथ, इसी से ना निकालते हैं। अब वेरिएबल को सावधानी से रख देना है, तो पाई देखो पाई पाई तो मौजूद है, तो पाई को तो पाई रहेगा, मतलब आप ये समझ जाइए ना तो आपका उत्तर ए होगा और ना तो आपका उत्तर सी होगा, या तो बी होगा या तो डी होगा, ठीक है। ऑप्शन पे ध्यान दीजिए, हम बार बार बोलते हैं ना कि ऑप्शन अचार डालने के लिए थोड़े दिया है। अब यहाँ पे भाई माइनस का साइन है तो माइनस का साइन तो रहेगा, माइनस का साइन तो रहेगा, देखो क्योंकि ये घटता है ना, तो कहीं से भी कहीं से भी ये तो यहाँ पे तो नेगेटिव साइन ही रहेगा, किस में है, डी में है, तो भाई हमारा सीधा उत्तर डी, माइनस फोर नेगेटिव होने का कोई चांस ही नहीं है इसमें, ठीक है। तो ये भी आपका कट गया। तो ये वो सवाल था जिसका उत्तर देख के कर सकते थे, ऑब्जर्वेशन भी एक कला है, ठीक है, आप उसको कैसे देखते हैं, ठीक है। तो भाई सिंपल सा उत्तर आ गया। तो इस सवाल को बताने का मकसद यही था कि भाई देखो एग्जामिनर कैसे कैसे ऑप्शन रखा है, जरा ध्यान दो कि हमसे रिंग का एरिया पूछा है, तो रिंग का एरिया क्या होता है? बाहर वाला सर्कल का एरिया माइनस अंदर वाला सर्कल का एरिया क्या होता है? इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, पाई, पाई को हम कॉमन लेंगे तो capital R square minus small r square, मतलब रहेगा तो माइनस का साइन। अब अब यहाँ पर ए है बी है तो वेरिएबल तो है ऑप्शन में, तो भाई माइनस का साइन रहेगा। और पाई कहाँ जाएगा? पाई भी तो रहेगा, दो ऑप्शन में है दो ऑप्शन में नहीं है, तो भाई ये तो ऐसे ही कट गया। बी इसीलिए क्योंकि माइनस ये वाला रेडियस माइनस नहीं होगा, ठीक है, यही मेरा उत्तर होगा। तो भाई यहाँ पे कैपिटल आर के जगह पे टू ए रख दो, तो टू ए का स्क्वायर मतलब four a square minus b का स्क्वायर, यही हमारा उत्तर हो गया। और क्या, तो ऐसा ऐसा सवाल भी दे देता है, कभी कभी लगता है कि ये मुश्किल है लेकिन बहुत आसान है, ठीक है। तो इस बैच का देखो मकसद यही है कि आपको हम नया नया सवाल से दर्शन करवाएं। हम पहले ही बोले एग्जाम आप कोई भी दीजिए, अगर उसमें मैथ है और उसमें एडवांस मैथ है और उसमें एरिया वॉल्यूम जो है, तो भाई ऐसा सवाल तो रहेगा ही। अच्छा, एरिया वॉल्यूम में और क्या पूछेगा? क्या सर्कल से क्वेश्चन नहीं देगा? क्या ट्रेंगल से सवाल नहीं बना सकता है? क्या क्वाड्रिलेटरल से सवाल नहीं बना सकता है? क्या स्क्वायर से सवाल नहीं बना सकता है? अगर वॉल्यूम का हम बात कर ले तो भाई उसमें क्यूब है, क्यूबाइड है, आपका सिलेंडर है, कोण है, यही सब से ना सवाल देगा भाई। और किससे सवाल देगा? स्फेयर से सवाल देगा, हेमी स्फेयर से सवाल देगा, ये सब फिगर से सवाल देगा। बात को समझ रहे हो? तो इसीलिए बहुत ही है। आ गया ना सवाल, ध्यान से समझिए, ठीक है, बहुत आसान सवाल होता है, ठीक है। तो कहता है कि the cost of laying concrete floor in a circular room is rupees fifteen hundred forty at the rate of rupees per rupees ten per square metre. What will be the cost of fencing on this at the rate of rupees six per meter? एक एक गोलाकार फर्श में, अच्छा एक गोलाकार कक्ष में, ये रूम है ना, एक गोलाकार, इसको कक्ष कर देते हैं या रूम, या आप रूम लिख लीजिएगा। एक गोलाकार कक्ष में पक्का फर्श लगाने की लागत दस रुपया प्रति वर्ग मीटर की दर से पंद्रह सौ चालीस रुपया है। इस पर फेंसिंग की लागत छः रुपया पर मीटर की दर से क्या होगा? तो भाई फेंसिंग कहाँ लगाएंगे? सर्कल के सरकमफेरेंस पे, परिधि पर, पेरीमीटर पे, परिमाप पे। तो पहले पे उत्तर देने के लिए हमें वृत्त का परिमाप मालूम होना चाहिए। तब परिमाप को हम छः से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना रुपया लगेगा फेंसिंग में वो पता चल जाएगा। अब पेरीमीटर तक हम कैसे पहुंचेंगे? हमें सर्कल का रेडियस मालूम होना चाहिए, वो तो पता ही नहीं है, दिया क्या है। तो दस रुपया पर स्क्वायर मीटर हमारा खर्चा है पक्का बनाने में। तो अगर हम ये पता कर ले कि सर कितना मीटर स्क्वायर में ये खर्चा हुआ है, तो ये कैसे निकलेगा? देखो अगर दस रुपया लगा है एक मीटर स्क्वायर का तो जो टोटल खर्चा लगा है वो पंद्रह सौ चालीस है। अगर हम पंद्रह सौ चालीस को एक मीटर स्क्वायर से भागा लगा दे तो कितना मीटर स्क्वायर हमारा पक्का हुआ है ये निकल के आ जाएगा। बात समझ में आया? जैसे कि इसको फिगर से समझाते हैं। मान लो कि भाई मेरे ये हमारा सर्कल है, ये हमारा क्लासरूम है, ये हमारा कक्ष है और इस पे ना पूरा हम पक्का बना दिए, इसको हम ना पूरा इस पे एकदम ढलाई करके एकदम एकदम पूरा कंप्लीट बना दिए इसको, समझे? इसको एकदम कंप्लीट बना दिए, इसको एकदम कंप्लीट बना दिए, पूरा ढाल दिए, ठीक है, तब पक्का बना दिए, धूल मिट्टी नहीं आएगा। और ढालने में जो खर्चा आया ना वो पंद्रह सौ चालीस रुपया आया, ठीक। देखना कैसे, बेसिक भी बताएंगे आपको। पंद्रह सौ चालीस रुपया आया, ठीक है। और मिस्त्री हमको बताया था कि हम एक मीटर स्क्वायर, अगर हम एक मीटर स्क्वायर लंबा और एक मीटर स्क्वायर चौड़ा पक्का बनाएंगे तो हम कितना लेंगे मालूम? हम लेंगे दस रुपया, हम लेंगे दस रुपया। एक मीटर स्क्वायर लंबा और एक मीटर एक मीटर लंबा और एक मीटर चौड़ा अगर हम बनाएंगे तो हम दस रुपया लेंगे, मतलब एक मीटर स्क्वायर का खर्चा दस रुपया है। तो कितना मीटर स्क्वायर बनाए होंगे कि मेरा खर्चा पंद्रह सौ चालीस रुपया गया? तो आप इसको बेसिक नियम से भी निकाल सकते हैं कि हम मान लो x metre square बनाए होंगे तब मेरा खर्चा पंद्रह सौ चालीस गया, तो x गुना दस बराबर पंद्रह सौ चालीस, तो x बराबर पंद्रह सौ चालीस बटा दस। अब इसको ऐसे समझिए, अगर हम टोटल टोटल एरिया में जितना खर्च लगा है उससे हम एक मीटर स्क्वायर में जितना खर्च लगा है भागा दे दे तो कितना मीटर स्क्वायर पे मेरा काम हुआ है वो निकल के आ जाएगा। बात दोनों बराबर है, ठीक है। तो अगर हम इसको दस रुपया पर मीटर स्क्वायर, रुपया दस पर मीटर स्क्वायर मतलब ये होता है पर मीटर स्क्वायर से भाग लगा दे तो भाई मेरे ये रुपया से रुपया गया, जीरो से जीरो गया, कितना आया एक सौ चौवन मीटर स्क्वायर ऊपर घूम गया, एक सौ चौवन मीटर स्क्वायर मेरा क्या है, सर्कल का एरिया है। अब सर्कल का एरिया निकल गया तो रेडियस तो निकाल सकते हैं। पाई आर स्क्वायर बराबर कितना एक सौ चौवन है, तो पाई के जगह पे बाईस बटा सात गुना आर स्क्वायर बराबर एक सौ चौवन। देखो बाईस सत्ते एक सौ चौवन होता है, सात गुना सात, आर स्क्वायर का वैल्यू सात गुना सात है, तो आर हमारा कितना है सात, मतलब इसका रेडियस कितना है सर सात सेंटीमीटर, सात मीटर, सॉरी सेंटीमीटर में, में तो है नहीं, मीटर में सात मीटर। अब परिमाप निकालना है तो टू पाई are, तो two into twenty two by seven into seven, यही ना है भाई।
यही ना है, सात से सात गया, चौवालीस मीटर इसका क्या है, परिमाप है, इसका बाउंड्री का लेंथ है। अब इसी चौवालीस मीटर पर हमको घेरा लगाना है और एक मीटर का खर्चा छः रुपया, तो चौवालीस मीटर का खर्चा गुना छः, तो छः चौके चौबीस और छः चौके चौबीस और दो छब्बीस, दो सौ चौंसठ रुपया किसमें है, ऑप्शन नंबर बी हमारा उत्तर हो गया। तो इस टाइप का सवाल आएगा तो आप बना लोगे ना। अब इसमें कुछ भी मान लो कि थोड़ा बहुत ट्विस्ट करेगा तो कंसेप्ट से आप उसको समझ जाओगे, बात को समझिए। तो इस टाइप का सवाल ना पूछा जाता है। सवाल को देखिए, छोटा सा कंसेप्ट भी आपको बताएंगे, ठीक है। सवाल आसान है, कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो कहता है कि what will the what will be the area of the in circle of a triangle whose side length is seven centimetre, twenty four centimetre and twenty five centimetre. एक त्रिभुज है जिसके तीनों भुजा का लंबाई दे दिया है, उस त्रिभुज के अंदर एक सर्कल बना है, उस सर्कल का एरिया आपसे पूछा है। और आपको मालूम है कि सर्कल का एरिया हम तभी निकाल सकते हैं जब सर्कल का रेडियस पता हो, तभी ना निकालेंगे भाई। रेडियस नहीं मालूम है तो एरिया हम कैसे निकाल देंगे कि कौन सा ऑप्शन होगा। हाँ, सीधा पाई आर स्क्वायर बता देंगे अगर रेडियस are है तो, लेकिन यहाँ पे रेडियस बताना पड़ेगा। तो देखो इसका कंसेप्ट क्या है। तो यहाँ पे जो ट्रेंगल है, तीनों साइड का लेंथ देखिए सात चौबीस पच्चीस, सात चौबीस पच्चीस जो है वो ट्रिपलेट है। सात चौबीस पच्चीस क्या है, ट्रिपलेट है। सात का स्क्वायर उनचास, चौबीस का स्क्वायर पाँच सौ छिहत्तर, पाँच सौ छिहत्तर और पच्चीस का स्क्वायर छः सौ पच्चीस, ठीक है। तो दोनों को जब जोड़िएगा सात का स्क्वायर और चौबीस का स्क्वायर को, तो आपका पच्चीस के स्क्वायर के बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो ये देखते ही मालूम चल गया। इसके अलावा अगर कोई भी ट्रेंगल हो, मेरा मेन मकसद है कंसेप्ट बताना, तो कोई भी ट्रेंगल हो, कोई भी ट्रेंगल हो, किसी भी प्रकार का ट्रेंगल हो, और ट्रेंगल के अंदर भी सर्कल है, ट्रेंगल के अंदर में सर्कल बन जा भाई, बन जा बन जा बन जा बन जा, ये देखो बन गया, थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा हुआ। ट्रेंगल के अंदर में क्या है, ये सर्कल है। तो इस सर्कल का एरिया हमको कैसे मालूम चलेगा, इसका रेडियस अगर आर है तो। और ट्रेंगल के तीनों साइड का लेंथ ए है, बी है और सी है, ठीक है। तब इस सर्कल का एरिया कैसे निकालेंगे, तो एक बात ध्यान रखना है, जो सर्कल है वो ट्रेंगल के अंदर है, ठीक है। तो ये जो जो हमारा इनर सर्कल है, इसका रेडियस बराबर क्या होता है मालूम, रेडियस बराबर एरिया ऑफ ट्रेंगल, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल, याद रखिएगा, area area of triangle upon भाग लगा देंगे किससे, सेमी पेरीमीटर से, सेमी सेमी पेरीमीटर, ये याद रखिएगा। त्रिभुज के क्षेत्रफल को भाग लगाएंगे अर्ध परिमिति से तो अंतःवृत्त, जो हमारा अंतःवृत्त होगा उसका त्रिज्या निकल के आ जाएगा। ये बात आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्या बोले? त्रिभुज के क्षेत्रफल को भाग लगाना है अर्ध परिमिति से, तब जाके अंतःवृत्त का क्षेत्रफल निकलेगा। ये चीज ध्यान से, ठीक है, इसको याद रखिएगा। अब देखो हम क्या बोले, ट्रायंगल किसी भी प्रकार का हो, यहाँ जो ट्रायंगल है वो हमारा एक राइट एंगल ट्रायंगल है, क्योंकि सात चौबीस पच्चीस देखने से ये समझ में आ गया, तो पच्चीस तो फिक्स रहेगा। देखो राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपोटेनस कभी चेंज नहीं होता है, जो कर्ण है, जो सबसे बड़ी भुजा है, वो कभी चेंज नहीं होता है। अब जो सात और चौबीस बचा उसमें से एक लंब होगा, एक आधार होगा। आप किसी को भी लंब, किसी को भी आधार मान सकते हो। आप यहाँ सात रख दो, इसको चौबीस रख दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब इसके अंदर एक सर्कल बना है, बन जा भाई, बन जा बन जा बन जा, बन गया। इस सर्कल का रेडियस मालूम रहेगा तभी ना हम इस सर्कल का एरिया बता पाएंगे। रेडियस मालूम ही नहीं रहेगा तो हम एरिया कैसे बता पाएंगे। तो रेडियस कैसे निकलेगा, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल, तो ये ट्रायंगल कैसा है, राइट एंगल ट्रायंगल, इसका एरिया क्या हो जाएगा, half into base into height, half into base into height. दो से काटेंगे बारह बार में, बारह सते चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। अब इसका अर्ध परिमिति निकालना होगा। परिमिति क्या होता है, तीनों भुजाओं का जोड़। तो चौबीस पच्चीस उनचास उनचास और सात छप्पन, पेरीमीटर क्या हो गया, तीनों भुजाओं का जोड़, तीनों भुजाओं का जोड़। तो चौबीस पच्चीस उनचास और सात छप्पन, तो छप्पन हो गया पेरीमीटर। हमको आधा चाहिए, सेमी पेरीमीटर। तो एस का वैल्यू यहाँ से क्या निकल गया, छप्पन का आधा अट्ठाईस। अब देखो अट्ठाईस सेंटीमीटर। अब देखो एरिया आया चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर और सेमी पेरीमीटर अट्ठाईस सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो रेडियस हम निकाल सकते हैं, बोले सर इस फॉर्मूला पे निकाल सकते हैं। हम रेडियस बराबर लिखेंगे चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर बटा अट्ठाईस सेंटीमीटर। तो सेंटीमीटर स्क्वायर को सेंटीमीटर से भागा देंगे, ऊपर सेंटीमीटर बचेगा और अट्ठाईस तिहाई चौरासी, रेडियस कितना आया तीन सेंटीमीटर। अब आपको वृत्त का त्रिज्या मिल गया, क्षेत्रफल आसानी से निकाल दीजिए, पाई आर स्क्वायर, पाई सब में है, तीन का स्क्वायर नौ, मतलब nine pi centimetre square, option number B. आसानी से आप उत्तर दे सकते हैं, तो इसको ना याद रखिएगा।
इसको याद रखिएगा, ये वाला चीज, ये वाला चीज याद रखिएगा, ठीक है, ये वाला चीज़ याद रखिएगा। अच्छा एक चीज़ और आपको हम यहीं पे बता देते हैं, मेरा नोट्स किधर गया। सर्कल जब ट्रेंगल के बाहर हो, हम हम आपको यहीं पे बता देते हैं वो चीज़, हम आपको अभी यहीं जस्ट बता देते हैं। देखो हम थोड़ा सा ना कंटेंट बनाए हैं बट वो किधर गया किधर गया, एक मिनट वेट करिए आप, हम आपको यहीं पे बता देते हैं, ठीक है। शायद उसका four A B C upon semi perimeter होता है, थोड़ा सा दिमाग से निकल गया है, किधर गया किधर गया जी, किधर गया किधर गया रे भैया, जल्दी मिलो ना, किधर गया किधर गया किधर गया। अच्छा हाँ, उल्टा हम बोल दिए, A B C by four of area of triangle, ठीक है, हाँ ठीक है ठीक है, ये चीज़। तो अगर यही केस को हम थोड़ा सा पलट दे, सर्कल के अंदर ट्रायंगल हो, ठीक है, सर्कल के अंदर ट्रायंगल हो, तब उस सर्कल का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे। ये वाला पहला सिचुएशन था। दूसरा सिचुएशन क्या है, दूसरा सिचुएशन क्या है, देखो दूसरा सिचुएशन क्या है कि अगर सर्कल के अंदर मेरा ट्रायंगल है, सर्कल के अंदर मेरा ट्रायंगल है, कोई भी ट्रायंगल ध्यान रखिएगा, ए बी सी इसका तीनों भुजा है, ठीक है, और ये मेरा सर्कल का रेडियस है बड़ा वाला आर, ठीक है, बड़ा वाला आर। तो इस सर्कल का रेडियस कैसे निकालेंगे मालूम? रेडियस बराबर होता है A into B into C, तीनों भुजाओं का गुणनफल गुना four into area of triangle, four into area of triangle, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ये आपको याद रखना है। अब मान लो कि इसी क्वेश्चन को हम इसी सवाल, इसी कंसेप्ट को हम इसी सवाल में अप्लाई कर दें, ठीक है, इसी सवाल में, तो भाई इसको आप याद रखिएगा, ये जो बाहर वाला सर्कल है इसका रेडियस बराबर A into B into C, तीनों भुजाओं का गुणनफल भागा देंगे त्रिभुज के क्षेत्रफल को चार गुना करके, ठीक है, ये याद रहेगा। अब ये चीज़ जब याद रहेगा, अब मान लो कि हम इसी सवाल में इस सर्कल के अंदर, इसी सर्कल के अंदर, इसी सर्कल के अंदर हम इस राइट एंगल ट्रायंगल को फिट करते हैं, ठीक है। तो ये मेरा देखो, एक हम चाहते हैं कि आप एक जगह ना बहुत कुछ समझो, ठीक है, बस आपको इसके लिए ना ध्यान देना पड़ेगा। तो जब राइट जब हम जब हम सर्कल में समकोण बनाएंगे तो वो अर्धवृत्त में बनेगा, हमेशा याद रखिएगा वो अर्धवृत्त में बनेगा, ठीक है। तो ये हमारा इसका ये हमेशा अर्धवृत्त में बनेगा, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाएगा, डायमीटर हो जाएगा, ये हमारा क्या हो जाएगा, डायमीटर हो जाएगा। अब इसका तीनों साइड सात, चौबीस और पच्चीस, ठीक है। और यहाँ पे मेरा सेंटर है, यहाँ पे मेरा क्या है, सेंटर है। और देखो जब समकोण देता है ना तो थोड़ा सा झमेला कम हो जाता है। क्यों मालूम? क्योंकि जो जो समकोण का जो कर्ण होता है, हाइपोटेनस होता है, वही हमारा सर्कल का डायमीटर होता है। तो इसका आधा मेरा क्या हो जाएगा, सर्कल का रेडियस हो जाएगा। लेकिन इसके जगह पे दूसरा ट्रायंगल रहेगा तब तब के लिए हम ये सिचुएशन बता रहे हैं, ठीक है। अब जरा ध्यान से समझना, ठीक है, ध्यान से समझना कि इससे हम इसको कैसे निकालेंगे। तो रेडियस बराबर सात गुना पच्चीस गुना चौबीस लगाएंगे और भागा देंगे चार गुना इस त्रिभुज के क्षेत्रफल। तो ये हमारा एक राइट एंगल ट्रायंगल है, इसका एरिया क्या होता है, इसका एरिया होता है half into base into height, जो कि कितना था सर, चौरासी था, जो कि कितना था, चौरासी था। तो सात से काटेंगे बारह बार में, बारह दूना चौबीस, और दो से काटेंगे दो बार में, और पच्चीस को दो से भागा देंगे तो देखो रेडियस पच्चीस भागा दो साढ़े बारह आया कि नहीं। बस ये हमको दिखाना था, ये तो हम आपको पहले ही बता दिए कि अगर राइट एंगल ट्रायंगल है सर्कल के अंदर तो भाई उसका जो राइट एंगल ट्रायंगल का जो हाइपोटेनस है उसका आधा हमारा सर्कल का रेडियस होगा। ये तो सिंपल सा बात है। क्यों होगा? क्योंकि स, क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल हमारा अर्धवृत्त में बनता है और जो अर्धवृत्त का जो डायमीटर है ना वही इसका हाइपोटेनस है। तो जब राइट एंगल ट्रायंगल देगा तब तो आसान है, लेकिन जब कोई भी दूसरा ट्रायंगल देगा तब तो आपको ये चीज़ काम में लेना पड़ेगा ना, तब के लिए ये चीज़ है, तब के लिए ये चीज़ है, ठीक है। कोई और भी त्रिभुज दे दिया इसको छोड़ के, तब के लिए ये चीज़ है, ठीक है। मान लो कि विषम बाहु त्रिभुज दे दिया इसको छोड़ के, तब के लिए ये चीज़ है, ठीक है। तो ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है, इसको याद रखिएगा, इसीलिए दोनों एक जगह बताएं, ठीक है। इस टाइप का सवाल भी पूछा जाता है। ये सवाल करने के बाद हम लोग ट्रायंगल के बारे में जानेंगे और क्वाड्रिलेटरल के बारे में जानेंगे। बेसिकली उनका फॉर्मूला देख लेंगे, फिगर देख लेंगे। इसके बाद ना मिक्स वाला सवाल बहुत ज़रूरी है, ठीक है, क्योंकि मिक्स वाला सवाल ही आता है, सीधा सीधा सवाल बहुत कम आता है, वो आसान है, सब बनाता है, ठीक है। सीधा सीधा भी आता है, जैसे कि चतुर्भुज का आपसे क्षेत्रफल पूछ लेगा, पैरेललोग्राम का एरिया पूछ लेगा, रोम्बस का एरिया आपसे पूछ लेगा, ट्रेपेजियम का एरिया आपसे पूछ लेगा, ट्रायंगल का एरिया आपसे पूछ लेगा। आता है बट वो आसान रहता है, लेकिन मिक्स वाला से ना ज़्यादा कंसेप्ट आपका मजबूत होगा, ठीक है। अब जरा इस सवाल को देखिए ध्यान से। तो कहता है कहता है कहता है कि भैया एक तार है और एक तार को एक वर्ग के रूप में मोड़ा जाता है तो वर्ग का क्षेत्रफल चार सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। यदि उसी तार को एक वृत्त के रूप में मोड़ दे तो उस वृत्त का क्षेत्रफल क्या होगा। तो इस कंसेप्ट को समझा देते हैं। मान लो कि कोई भी एक लंबा सा तार है, ठीक है, कोई भी एक लंबा सा तार है, ये ये मेरा एक तार है, ठीक है, एक लंबा सा। इस तार को हम कुछ भी शेप देंगे। अगर हम इससे हम अगर हम इसको स्क्वायर शेप में मोड़ दें, स्क्वायर शेप में मोड़ दें, या हम इसको सर्कल शेप में मोड़ दें, या हम इसको इक्विलेटरल ट्रायंगल बना दें, समबाहु त्रिभुज के रूप में मोड़ दें, तो भाई इसमें कॉमन क्या है मालूम? कॉमन क्या है समझिएगा बात को। तो भाई एक बात समझो कि जितना लंबा तार है उतना ही लंबा ना इनका बाउंड्री हो गया। जितना लंबा तार है उतना ही लंबा बाउंड्री स्क्वायर का बनेगा, उतना ही लंबा बाउंड्री सर्कल का बनेगा, उतना ही लंबा बाउंड्री इक्विलेटरल ट्रायंगल का बनेगा। मतलब इस तार को आप जिस भी रूप में मोड़िएगा तो भाई जो तार का लंबाई है वही उस फिगर का परिमाप होगा। तार का लंबाई मतलब यही तार ना ऐसे बना है, यही तार को ना गोल कर दिए हैं, दोनों छोर को सटा दिए हैं, इसी तार को ना हम ऐसे मोड़ दिए हैं। तो भाई जितना लंबा तार है उतना ही लंबा इनका पेरीमीटर है। तो तार से स्क्वायर बना देगा और उसी तार से हो सकता है ट्रायंगल बना देगा, तार से आपका स्क्वायर बना देगा और उसी तार से हो सकता है आपका जो है सर्कल बना देगा, रिलेशन दे देगा, आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा। तो यही इसका बेस है। मान लो कि ये मेरा तार है, इसको हम मोड़ के ऐसे स्क्वायर बना दिए, तो भाई जितना लंबा तार था उतना ही लंबा ना इसका बाउंड्री होगा, जितना लंबा तार है उतना ही लंबा ना इसका बाउंड्री होगा, जितना लंबा तार है उतना ही लंबा ना इसका बाउंड्री होगा। मतलब जितना लंबा तार है उतना ही लंबा इनका परिमाप होगा। इसी कंसेप्ट पे ऐसा सवाल बनाया जाता है। तो कहता है एक तार है, इस तार को मोड़ दिया एक स्क्वायर, और जो स्क्वायर को मोड़ा ना तो उसका एरिया हो गया चार सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर। मान लो कि ये तार था तो इस तार को मोड़ दिया और इसको स्क्वायर बनाया, और जब इसका क्षेत्रफल नापा तो ये चार सौ चौरासी सेंटीमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल बना। तो अगर आपको स्क्वायर का क्षेत्रफल बता दे तो क्या आप उसका साइड नहीं बता पाओगे? आसानी से बता दोगे। साइड मतलब सीधा इस पे रूट लगा दोगे। भाई चार सौ चौरासी मतलब क्या, बाईस गुना बाईस, बाईस सेंटीमीटर गुना बाईस सेंटीमीटर, यही ना बात है भाई। बाईस सेंटीमीटर गुना बाईस सेंटीमीटर मतलब इसका प्रत्येक साइड कितना है, बाईस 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 बाईस। तो भाई तार का लंबाई कितना हो गया, बाईस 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 बाईस, अट्ठासी सेंटीमीटर।
तार कितना लंबा है? अट्ठासी सेंटीमीटर लंबा है। तार कितना लंबा है? अट्ठासी सेंटीमीटर लंबा है। जो इसका परिमाप है वही तार का लंबाई है। अब इसी तार को इसी तार को फिर से मोड़ के हम सर्कल बना दिए, तो भाई तो सर्कल जो सर्कल का जो पेरीमीटर होगा वो भी तो अट्ठासी सेंटीमीटर होगा। मतलब सर्कल का पेरीमीटर क्या, टू पाई are, पाई का वैल्यू बाईस बट्टा सात गुना आर मालूम नहीं, ये भी तो अट्ठासी होगा, अट्ठासी सेंटीमीटर होगा। तो यहाँ से बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस दूना अट्ठासी और सात दूना चौदह, रेडियस इसका कितना बना, चौदह सेंटीमीटर। अब रेडियस मिल गया, इसका एरिया हमसे पूछा है, तो एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. पाई का वैल्यू बाईस बटा सात गुना आर स्क्वायर मतलब चौदह गुना चौदह, यही ना। तो सात दूना चौदह, बाईस दूना चौवालीस गुना चौदह। क्या आपको नहीं मालूम है कि चौदह गुना चौवालीस <laughs> छः सौ सोलह होता है? अरे भाई नहीं मालूम, कैसे मालूम होगा? गुना करेंगे तब ना पता चलेगा, आए गुना करेंगे तब ना। तो ऐसे जो बोलता है ना, क्या आपको नहीं मालूम है कि क्या आपको नहीं मालूम है कि चार चौके सोलह यूनिट डिजिट छः होगा और एक ही ऑप्शन में है, ठीक है ये मालूम है, लेकिन सब में छः छः रहता और सब में छः छः सौ के आसपास रहता तब तो पूरा गुना करना पड़ेगा। <laughs> तो पूरा गुना करना पड़ेगा और पूरा गुना आप करिएगा, ठीक है। तो इसमें चलो यूनिट डिजिट वाला कंसेप्ट आपका काम कर गया, लेकिन नहीं रहता तो आपको करना पड़ेगा। तो जो कैलकुलेशन है वो अपने हिसाब से आप देखिए, ठीक है। तो इसको चौदह से, तो चौदह चौके छप्पन का छः हाथ में पाँच, चौदह चौके छप्पन और पाँच इकसठ, छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर जो है इस सर्कल का एरिया होगा। अब मान लो कि इसी तार को मोड़ के हम बना देते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल, इसको भी समझ लो। मान लो कि इसी तार को हम मोड़ के बना देते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल, इक्विलेटरल ट्रायंगल समबाहु त्रिभुज, देखो दाग लग जाता है। इसी तार को मोड़ के बना देते हैं हम सम, एकदम समझना, आपको एकदम कायदा से समझाने का हम भरपूर कोशिश कर रहे हैं। जितना भी ज्ञान बुद्धि है, जितना भी हम डेली डेली सवाल देखते हैं डिफरेंट एग्जाम में आया हुआ, उस तरीका से हम आपको तैयार करने का कोशिश कर रहे हैं। तो आप ना इस कोशिश में मेरा साथ जरूर दीजिएगा, ठीक है। मान लो कि इसी तार को हम मोड़ के बना देते इक्विलेटरल ट्रायंगल, तो भाई इक्विलेटरल ट्रायंगल का तीनों साइड बराबर है, ठीक है। तो तीनों साइड बराबर है तो अट्ठासी को तीन से भागा देंगे तो इसका एक साइड कितना आएगा, अट्ठासी बटा तीन। हालांकि ये डिजिट थोड़ा डिफरेंट हो गया, नंबर एग्जाम में एकदम सटीक देगा, ठीक है। अब इसका एरिया हमसे पूछेगा, तो सर इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया क्या होता है, नहीं बताए हैं, रूट थ्री बाय फोर गुना भुजा का स्क्वायर, तो अट्ठासी बटा तीन का स्क्वायर है कि नहीं? करते रहिएगा कैलकुलेशन, ऐसे आपका उत्तर आ जाएगा। तो इस कंसेप्ट को समझना है कि जब एक तार को मोड़ के स्क्वायर बनाया, जब एक और फिर उसी तार को मोड़ के एक सर्कल बनाया, और मान लेते हैं कि फिर उसी तार को मोड़ के एक को एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बना दिया, तो इन तीनों में कॉमन क्या है भाई? तीनों तो एक ही तार से बना है, तो तार का लंबाई तो बराबर है, मतलब तीनों का परिमाप बराबर है। समझ रहे बात को? तो ऐसे आपको चीज़ों को समझना होगा। तो भाई जब तक गहराई में नहीं उतरोगे तब तक मोती नहीं मिलेगा, समझ रहे हो? तो अब हम लोग देख लेते हैं ट्रायंगल के बारे में, क्योंकि मिक्स फिगर से सवाल आता है तो ट्रायंगल के बारे में भी जानना बहुत ज़रूरी है। तो ये चार प्रकार के ट्रायंगल के बारे में आपको एरिया में पढ़ना है और इन ट्रायंगल्स के बारे में विशेष जानकारी ज्योमेट्री में दिया जाएगा आपको, ठीक है। तो ये हमारा राइट एंगल ट्रायंगल है, समकोण त्रिभुज नाम ही है, एक एंगल नब्बे डिग्री का होगा, ठीक है। तो जब एक एंगल नब्बे डिग्री का होगा तो भाई नब्बे के सामने मेरा जो भुजा है वो मेरा हाइपोटेनस होता है। अगर ये एंगल मेरा थीटा है तो ये एंगल नब्बे माइनस थीटा होगा, ठीक है। आप किसी को बेस मान सकते हैं और किसी को भी परपेंडिकुलर मान सकते हैं। बेस और परपेंडिकुलर दोनों चेंज होता है, हाइपोटेनस फिक्स रहता है, ठीक है। बात ऐसा है साफ साफ की पढ़ाते पढ़ाते लग गया भूख, ठीक है, खाना खाएंगे बढ़िया से। तो इसमें आपको बेसिकली आपसे पूछा जाएगा एरिया। तो एरिया होता है इक्विलेटरल ट्रायंगल का half into base into perpendicular या हाइट हाइट। और सभी त्रिभुजों के बारे में एक चीज़ समझ लीजिए, अगर किसी भी प्रकार का त्रिभुज हो, उस त्रिभुज का अगर आपको आधार पता है और उस त्रिभुज का अगर आपको ऊंचाई पता है, तो ये हमारा किसी भी ट्रायंगल के एरिया को निकालने का यूनिवर्सल फॉर्मूला है। Half into base into height, half into base into height. Perpendicular क्या होता है? हाइट ही तो होता है। यहाँ पे हाइट हम नहीं लिख रहे क्योंकि ये भी h है, तो ये h मेरा हाइपोटेनस है, कर्ण है, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। ये परपेंडिकुलर लंब ऊंचाई, ठीक है। तो कोई भी ट्रायंगल हो, सभी ट्रायंगल के लिए यूनिवर्सल फॉर्मूला, अगर उस ट्रायंगल का आपको बेस मालूम हो और हाइट मालूम हो तो half into base into height आप उस ट्रायंगल का एरिया निकाल सकते हैं। लेकिन जब अलग अलग देखेंगे तो भाई अलग अलग निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो ये इसका बेसिकली इसी चीज़ को याद रखना है। इसमें आपको ट्रिपलेट भी आपको याद रखना है, तो वो भी अभी हम आपको बता देंगे कि कौन कौन सा ट्रिपलेट आपको याद रखना है, ठीक है।
इस पे इतना ही। अच्छा, इसका पेरीमीटर पूछेगा तो भाई तीनों को जोड़ दीजिएगा। पेरीमीटर के बारे में आपको इतना बताएं हम कि भाई पेरीमीटर मतलब बाउंड्री का लंबाई, तो भाई तीनों लेंथ को जोड़ दीजिएगा, पेरीमीटर निकल जाएगा। तो किसी का पेरीमीटर निकालने में आपको परेशानी नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब आते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल, समबाहु त्रिभुज, जिसमें तीनों भुजा बराबर है। इसका भी लेंथ ए है, इसका भी length A unit A unit, तीनों कोण बराबर। क्या बोले कि विशेष जानकारी आपको ज्योमेट्री में देंगे, यहाँ पे सिर्फ परिचय और जो काम का चीज़ है उसको, ठीक है। तो इस समबाहु त्रिभुज का आपसे एरिया पूछ देगा, तो एरिया आपको याद रखना है रूट थ्री बट्टा फोर गुना भुजा का स्क्वायर, भुजा का स्क्वायर। आपको इस समबाहु त्रिभुज में हाइट पूछ देता है कि भाई किसी भी वर्टेक्स से सामने वाला साइड पे जब हम परपेंडिकुलर डालेंगे, मान लो कि ये इसका हाइट पूछ देगा, तो भाई हाइट कैसे निकालेंगे, तो हाइट होता है रूट थ्री बट्टा टू इंटू ए। अगर इसका परिमाप पूछेगा तो आपको मालूम है तीनों को जोड़ देंगे थ्री ए। एकदम वही चीज़ पे फोकस करना है जिससे मेरा क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। ये तीन चीज़ आपको याद रखना है अभी, बाकी क्वेश्चन के साथ आपको और भी बारीक बारीक चीज़, एकदम महीन महीन चीज़ बताएंगे, टेंशन मत लीजिए। आइसोसेलेस ट्रायंगल, समद्विबाहु त्रिभुज, दो भुजा बराबर, मान लो ये दोनों भुजा बराबर है, ये भी ए है, ये भी ए है और तीसरा भुजा बी है। और आपको यहाँ पे हम बता देते हैं कि आपको ज्योमेट्री में बताएंगे कि बराबर भुजा के सामने का कोण बराबर होता है, इस भुजा के सामने का ये कोण, इस भुजा के सामने का ये कोण, दोनों बराबर होगा, ठीक है। तो इसका एरिया हमसे पूछा जाता है, तो भाई इसका भी हम एरिया निकाल सकते हैं अगर बेस और हाइट मालूम हो तो, और जब नहीं मालूम हो तो इसका फॉर्मूला लिख लीजिए, बी बट्टा four into root under four A square minus B square, इसको याद रखिएगा। समबाहु त्रिभुज का का अगर तीनों भुजा दिया है, दो बराबर भुजा और एक तीसरी भुजा, तो आप ये फॉर्मूला लगा के आसानी से निकाल सकते हैं। इसका परिमाप पूछेगा पेरीमीटर, तो sir two A plus B, ये याद रहेगा, ठीक है। स्केलन ट्रायंगल, विषमबाहु त्रिभुज, तीनों भुजा अलग अलग, तीनों कोण अलग अलग, तीनों भुजा का length A unit, B unit, C unit, तीनों एंगल का का मेजरमेंट अलग अलग, ठीक है। अब इसका एरिया पूछेगा, यही पे लगता है हेरोन्स फॉर्मूला, ठीक है। अब भाई इसका एरिया निकालने के लिए ना आपको इसका पेरीमीटर निकालना होगा और उस पेरीमीटर का आधा करना होगा। तो जो हम एस लिख रहे हैं, ये एस मेरा सेमी पेरीमीटर है, पेरीमीटर का आधा, अर्ध परिमिति बराबर तीनों भुजाओं का जोड़ बट्टा दो, ये क्या हो गया सेमी पेरीमीटर। और इसका एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, एरिया होता है रूट अंडर S into S minus A into S minus B into S minus C. ठीक है, क्षेत्रफल विषमबाहु त्रिभुज को के क्षेत्रफल को निकालने का तरीका ये है। अगर आपको इसका ऊंचाई मालूम है और कोई एक भुजा का लेंथ मालूम है तब तो इसी वाला फॉर्मूला से निकल जाएगा, half into base into height. लेकिन तीनों भुजा ही सिर्फ दिया है तब आपको इसी के साथ जाना पड़ेगा। और जब एग्जाम में इससे सवाल देता है तो नंबर थोड़ा टेढ़ा टेढ़ा बड़ा बड़ा देगा और बोलेगा कि क्षेत्रफल निकालिए। ठीक है, तो वहाँ पे ये काम आएगा आपको। इसका अगर हम परिमाप का बात कर लें तो भाई तीनों को जोड़ दीजिए, A plus B plus C. इतना चीज आपको याद रखना होगा इन चारों ट्रायंगल के बारे में। ठीक है, क्या क्या बताएं, क्या क्या बताएं, पूछेगा तो बहुत तरह तरह से सवाल, ये बेसिक जानकारी है। समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल half into base into perpendicular या हाइट। इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया क्या है, root three by four into भुजा का स्क्वायर। इसका हाइट क्या है, root three by two into A. इसका पेरीमीटर क्या है सर, थ्री है, तीनों भुजाओं का जोड़। अब आइसोसेलेस ट्रायंगल समद्विबाहु त्रिभुज का एरिया का formula B by four into root under four A square minus B square. ये बी क्या है, जो भुजा अलग है, ये दोनों तो बराबर है, ये जो अलग है, तो B by four into root under four A square minus B square. इसका पेरीमीटर तो इसको इसको जोड़। आपको लगता है कि पेरीमीटर पूछेगा? हाँ, पेरीमीटर से रिलेट करके सवाल दे सकता है लेकिन पूछेगा नहीं। ठीक, बहुत हल्का हो जाता है। और ये विषमबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर एस, क्षेत्रफल बराबर root under S into S minus A into S minus B into S minus C. ठीक है, और एस क्या है, अर्ध परिमिति, सेमी पेरीमीटर। तो ये चारों तरीका का फॉर्मूला डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन में यूज होगा। तो इसको तो लिख ही लो, याद है बहुत अच्छी बात है, नहीं याद है क्वेश्चन बनाते बनाते याद हो जाएगा। ये सब रटने वाला नहीं, ऐसे बैठ के रटना नहीं है कि एस बराबर A plus B plus C by two, S बराबर, अरे भाई समझो ना कि एस क्या कह रहा है, अर्ध परिमिति। परिमिति होता क्या है, तीनों भुजाओं का जोड़, और अर्ध मतलब आधा, खत्म कहानी। ठीक है, तो ये इतना सारा छोटा छोटा चीज आपको याद रखना है। अब इसको एक बार समझ लीजिए ध्यान से, ठीक है, समझ लीजिए। तो पहला जो फिगर है ये आपका पैरेललोग्राम का है, समांतर चतुर्भुज का है। दूसरा फिगर रोम्बस का है, सम चतुर्भुज का है, और तीसरा फिगर ट्रेपेजियम का है, समलंब का है।
तो देखो पैरेललोग्राम समांतर चतुर्भुज क्या होता है, इसमें आमने सामने की भुजा समांतर होती है, इसके समांतर ये और इसके समांतर ये, और आमने सामने का भुजा बराबर भी होता है। आप इसको ऐसे समझिए कि आयत में आमने सामने का भुजा समांतर होता है और बराबर होता है। आयत को जब थोड़ा सा डिस्टर्ब कर देंगे, थोड़ा सा उसको टेढ़ा कर देंगे तो पैरेललोग्राम बन जाएगा। और स्क्वायर और स्क्वायर का चारों भुजा बराबर होता है, तो स्क्वायर को जब थोड़ा सा ऐसे चपटा देंगे तो ये रोम्बस बन जाएगा। तो भाई स्क्वायर और रोम्बस डिफरेंस क्या है भाई, इसका चारों कोण बराबर नहीं है, स्क्वायर का चारों कोण बराबर है। हाँ दोनों का चारों भुजा बराबर है लेकिन एंगल बराबर नहीं है। इनका डायगोनल, इनका जो विकर्ण है वो आपस में बराबर नहीं है, लेकिन स्क्वायर का विकर्ण दोनों बराबर है। ये चीज़ समझ में आए? तो ये बेसिक डिफरेंस से पता होना चाहिए। सिमिलरली यहाँ भी रेक्टेंगल में आयत के आमने सामने का भुजा बराबर होता है और समांतर भी होता है। भाई इसमें भी आमने सामने का भुजा समांतर और बराबर, आमने सामने का भुजा समांतर और बराबर, लेकिन रेक्टेंगल का हर एक एंगल नब्बे नब्बे डिग्री का होता है, इसका हर एक कोण नब्बे नब्बे डिग्री का नहीं होता है। समझ में आया? तो ये तो बेसिकली रेक्टेंगल को जब थोड़ा सा डिस्टर्ब कर देंगे पैरेललोग्राम बन जाएगा, और स्क्वायर को थोड़ा सा डिस्टर्ब कर देंगे रोम्बस बन जाएगा। ठीक है, अब देखो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, तो इसका एरिया का फॉर्मूला होता है, इसका एरिया होता है, एरिया बराबर होता है base into height, base into height. अब देखो इसका एरिया दो तरीका से निकाल सकते हैं। अगर हम इसको बेस माने और इसका ऊंचाई देखो, ऊंचाई हमेशा सीधा होता है ना भाई, ये इसका ऊंचाई है, ये इसका क्या कितना ऊंचा है, इतना ऊंचा है, ये इसका ऊंचाई है एच वन। तो भाई इधर से ऊंचाई मेरा एच वन है, अगर हम इधर का ऊंचाई देखें तो भाई ये मेरा ऊंचाई है, ये मेरा ऊंचाई है एच टू। तो अगर इसका अगर हम इसको बेस मानेंगे, अगर इसका लेंथ दिया है तो हमको ये वाला हाइट चाहिए। अगर हम इसको बेस मानेंगे या या इसका लंबाई दिया है तो हमको ये वाला हाइट चाहिए, तभी हम इसका एरिया निकाल पाएंगे। तो हम दोनों ही तरीका से निकाल सकेंगे, इस भुजा का लंबाई गुना एच वन या इस भुजा का लंबाई गुना एच टू, दोनों ही क्या देगा, समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल। ठीक है, यही चीज़ आपको याद रखना है इसमें बस, ठीक है। बाकी क्वेश्चन के साथ और भी बात बताएंगे। रोम्बस, रोम्बस में क्या है कि जो रोम्बस का आप पहले दोनों डायगोनल को ड्रॉ कर लीजिए। इसका दो डायगोनल है, एक का नाम है डी वन और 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 इसका नाम है डी टू। तो इसका जो एरिया होता है ना, उसका जो एरिया होता है वो होता है half into D one into D two. इसका क्षेत्रफल का फॉर्मूला याद रखना है, दोनों डायगोनल के प्रोडक्ट का आधा, दोनों विकर्ण के गुणनफल का आधा। और एक चीज़ और याद रखना है कि कि इसका दोनों विकर्ण जो है एक दूसरे को नब्बे डिग्री पे काटता है। मतलब ये जो आपको ट्रायंगल दिख रहा है इसके अंदर चार, ये चारों के चारों समकोण त्रिभुज है, तो यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम भी सेटिस्फाई करवाएंगे, ठीक है, बताएंगे क्वेश्चन में, अभी समझ लीजिए, ठीक है। ट्रेपेजियम का क्या होता है, ट्रेपेजियम में भाई इसका ना दो ही साइड पैरेलल होता है, ये दोनों साइड पैरेलल है, ये दोनों साइड पैरेलल नहीं है। इसमें एक हाइट होता है, ये मेरा क्या है, इसका हाइट है एच, क्या है मेरा हाइट है, ठीक है। अब देखो इसको अगर हम नाम दे दिए ए बी सी और डी, अब इसका एरिया क्या होगा, एरिया क्या होगा तो half into sum of parallel side, समांतर भुजाओं का जोड़, मतलब A B plus D C और गुना लगा देंगे ऊंचाई का, ये इसका क्षेत्रफल हो गया। भाई इन दो इन तीन फिगर से ना ज्योमेट्री में बहुत अच्छा अच्छा सवाल बनता है, तो वहाँ भी आपको बताएंगे ये सब चीज़ शुरुआत से। एरिया के लिए इतना काफ़ी है, और छोटा छोटा महीन बारीक चीज़ आपको क्वेश्चन के साथ बताएंगे। तो समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल half into sum of parallel side into height, rhombus का area half into D one into D two, और पैरेललोग्राम का एरिया जो है वो आपका होता है बी इंटू एच। तो कोई भी एक साइड का लेंथ और उसी साइड पे हाइट अगर मालूम रहेगा तो हम इसको निकाल सकते हैं, ठीक है। अब मान लो इसको, अब मान लो अब मान लो कि कि इस साइड का इस साइड का इस साइड का जो है लंबाई दिया है ए यूनिट और इस साइड का लंबाई है बी यूनिट, तो भाई ये भी होगा बी यूनिट, ये भी होगा ए यूनिट। तो भाई इसका एरिया क्या होगा, हाँ ए इंटू एच वन, और अगर इधर से देखेंगे तो क्या होगा बी इंटू एच टू, और ये दोनों ही एरिया आपस में बराबर नहीं हो जाएगा भाई, दोनों ही इसी का तो एरिया निकाल रहे हैं, एक बार इधर से एक बार इधर से, क्योंकि दोनों हाइट मालूम है, तो दोनों ही तरीका से एरिया निकालेंगे, जैसा क्वेश्चन में सिचुएशन देगा उसी हिसाब से खेलेंगे। इसमें ये भी पूछता है कि एक साइड का आपको आधार और ऊंचाई दे देगा, दूसरा साइड का ऊंचाई आपसे पूछ देगा, समझे? तो सवाल के साथ साथ हर एक चीज़ को हम लोग देखेंगे। तो ये था आपका फिगर। अब आपको ना इसको एक बार देख लीजिए। अब आपको ना आ, कुछ ट्रिपलेट बता देते हैं जो आपको याद रखना है। तो पाइथागोरस थ्योरम क्या है? तो कहता है कि एक समकोण त्रिभुज में जो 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 कर्ण का वर्ग होता है, इसका जो वर्ग होता है वो अन्य दो भुजाओं के वर्गों के बराबर होता है, ठीक है। तो ये हमारा पाइथागोरस थ्योरम है। अब इस पे इस पे बहुत सारा तीन नंबर का ग्रुप जो है सेटिस्फाई किया गया, करवाया गया। वैसे तो बहुत सारा है, अनगिनत है, बट आपको उतना याद नहीं रखना है, इतना भी बहुत काफ़ी है याद रखने के लिए, ठीक है। तो जैसे कि P का स्क्वायर प्लस B का स्क्वायर प्लस H का स्क्वायर। अब देखो जो H है ना, ये हमारा लार्जेस्ट साइड है, लार्जेस्ट साइड है, सबसे बड़ी भुजा। हाइपोटेनस क्या है? सबसे बड़ी भुजा होती है, ये सबसे बड़ी भुजा है, ठीक है, सबसे बड़ी भुजा है। और बाकी इन दोनों में कोई भी छोटा बड़ा हो सकता है, ठीक है। ये दोनों चेंज हो सकता है, हम चाहे तो बेस इसको मान सकते हैं, हम चाहे तो परपेंडिकुलर इसको मान सकते हैं। यहाँ पे नब्बे डिग्री का कोण बनता है और इस कोण और इस कोण को जोड़ के इन दोनों का वैल्यू भी नब्बे डिग्री होता है, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी डिग्री होता है, ठीक है। अब इसको देखो, ये सबसे छोटा और पहला बेसिक ट्रिपलेट है तीन चार पाँच, ठीक है। और ये चीज़ एक दिन में नहीं बना होगा, इसके लिए ना समय लगा होगा। आज हम लोग भले इसको एक बार में पढ़ ले रहे हैं, बट जो जब ये काम चल रहा होगा तब इसमें समय लगा होगा, ठीक है। तो जैसे कि सबसे बड़ी भुजा पाँच, तो भाई पाँच का स्क्वायर कितना, पच्चीस, बराबर अन्य दो भुजाओं का, तो तीन का स्क्वायर सोलह, तीन का स्क्वायर नौ, नौ प्लस चार का स्क्वायर सोलह। देखो सोलह और नौ पच्चीस बराबर पच्चीस। तो इस कंडीशन में ये सारा ही और ऐसा कई संख्या, कई हजारों नंबर का ग्रुप जो है सेटिस्फाई करता है। तो इसको ना डायरेक्ट याद रखना है, डायरेक्ट याद रखना है। और इसमें समझदारी क्या दिखाना है, जो सबसे बड़ा नंबर है, जैसे कि तेरह है, पच्चीस है, सत्रह है, इकतालीस है, इकसठ है, तो साठ ग्यारह इकसठ। अगर आपके क्वेश्चन में ये आता है कि भाई एक समकोण त्रिभुज है और उसका सबसे बड़ा भुजा जो है इकसठ सेंटीमीटर का है, सबसे बड़ा भुजा, तो भाई ये ये चीज़ तो है कि भाई ये उसका दूसरा भुजा, एक भुजा ग्यारह और दूसरा साठ होगा, ठीक है, ये हो सकता है, ठीक है, होने का तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन जब समकोण बोल दिया तो ये पक्का है, ठीक है, अगर कहेगा कि एक समकोण त्रिभुज है और उसका एक भुजा जो है आपका अट्ठाईस है, एक भुजा आपका पैंतालीस है, तो सबसे बड़ी भुजा कितना है, तिरपन है, तो वहाँ ये बहुत मदद करेगा। तो जो सबसे बड़ा नंबर है हर एक ग्रुप में वो क्या है, हाइपोटेनस है। बाकी जो दोनों है ये दोनों साइड है, एक बेस होगा और और कोई एक हाइट होगा। ये चीज़ आपको याद रखना है। दूसरा चीज़, ट्रिपलेट को जब हम कोई सेम नंबर से गुना कर दे या कोई सेम नंबर से भाग कर दे तो वो जो रिजल्ट आता है वो भी हमारा एक ट्रिपलेट बनता है। कहने का मतलब क्या है सर? कहने का मतलब ये है, कहने का मतलब ये है कि जैसे कि हम इसको इधर लिखेंगे, जैसे कि ये मेरा तीन चार पाँच हमारा ट्रिपलेट है, सब में अगर हम दस से गुना कर दें तो आप कहेंगे सर ये बन जाएगा तीस चालीस पचास। तो सर तीस चालीस और पचास भी हमारा क्या आया, ट्रिपलेट आया। अगर हम सब में आठ से मल्टीप्लाई कर दें तो आठ तिहाई चौबीस, आठ चौके बत्तीस और आठ पच्चे चालीस, ये भी हमारा क्या बनता है, एक ट्रिपलेट बनता है। अगर हम सब में दो से भागा दे दें तो तीन का आधा वन पॉइंट फाइव, चार का आधा दो और पाँच का आधा टू पॉइंट फाइव, ये भी हमारा क्या है, एक ट्रिपलेट है। तो इन सब चीज़ों से सवाल आता है, ठीक है। अब मान लो कि आठ पंद्रह और सत्रह है, हम इसमें सब में दस से गुना कर दें तो ये हो जाएगा अस्सी, डेढ़ सौ और एक सौ सत्तर, ये भी हमारा क्या है, एक ट्रिपलेट है। तो ट्रिपलेट में ये चीज़ आपको याद रखना है, ट्रिपलेट में ये चीज़ आपको याद रखना है। बाकी बहुत सारा छोटा छोटा महीन बात है जो क्वेश्चन के साथ में बताएंगे। अब काफ़ी थक गए हैं, भूख बहुत ज़ोरों की लगी है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आप लोग ना इसको प्लीज़ राइट डाउन कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, ठीक है। इसको इतना तो कम से कम याद आपको होना ही चाहिए। तीन चार पाँच, पाँच बारह तेरह, सात चौबीस पच्चीस, आठ पंद्रह सत्रह, नौ चालीस इकतालीस, ग्यारह साठ इकसठ, तेरह चौरासी पचासी, सोलह तिरसठ पैंसठ, बीस इक्कीस उनतीस अट्ठाईस पैंतालीस तिरपन, तैंतीस छप्पन पैंसठ, छत्तीस सतहत्तर पचासी उनचालीस अस्सी नवासी अड़तालीस पचपन तिहत्तर पैंसठ बहत्तर संतानवे, और ये कंसेप्ट, ठीक है। और अगर नहीं याद रहेगा तो फिर आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, ठीक है। और कैलकुलेशन में आपका टाइम लगेगा। मान लो कि आपके सामने एक समकोण त्रिभुज दे दिया, बोलेगा कि उसका ऊंचाई जो है तेरह सेंटीमीटर है और जो उसका आधार है वो चौरासी सेंटीमीटर है, तो उसका कर्ण बता दीजिए। अगर इतना ही चीज़ पूछ लिया तो अब आप पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे कि सर एच का स्क्वायर, एच का स्क्वायर यही तो निकालना है, हाइपोटेनस निकालना है, बराबर क्या परपेंडी, तो ये तेरह का स्क्वायर लिखेंगे प्लस चौरासी का स्क्वायर लिखेंगे। यही तो आप टाइम ले लेंगे, आपको h का स्क्वायर ने h बराबर चाहिए, फिर इस पे रूट लगेगा, फिर आप तेरह का स्क्वायर लिखेंगे, फिर चौरासी का स्क्वायर लिखेंगे, इसको सोल्व करेंगे, एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर आएगा, फिर उसको समझेंगे, तोड़ेंगे, तब जाके उतर देंगे। लेकिन अगर ये चीज़ याद है तो आप आसानी से समझ सकते हैं। ट्रिपलेट के बारे में रूट वाला ट्रिपलेट और भी होता है, उसके बारे में भी बताएंगे क्वेश्चन के साथ, और बहुत डिटेल में तो आपको ज्योमेट्री में ही पता चलेगा। ठीक है, तो अगले वीडियो में आपसे मुलाकात होगी इन सब के क्वेश्चंस के साथ। ठीक है, तो उस वीडियो के लिए भी आप तैयार रहिएगा। बाकी सारा का सारा लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप उसको फॉलो कर लीजिएगा। ऐप का भी लिंक दिया है, कॉन्टैक्ट नंबर भी डाला हुआ है, तो जो भी आपको जानकारी चाहिए फ़ोन करके पूछ लीजिएगा। और अगर हमसे बात करना चाहते हैं तो भाई नंबर वहाँ से ले लीजिएगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।